बहुत बुरे फस गए भाजपा नेता नरेंद्र मोदी कहा जाता है कि जब समय खराब होता है तो हाथी पर बैठे आदमी को भी कुटा काट कर भाग जाता है। बहुत फसते ही हैं। साथी साथ परी की परी पार्टी को फसा रहे हैं। अब कॉंग्रिस पार्टी से राहूल गांधी, प्रियंका गांधी और कंग्रेस अध्यक्ष मल्डिकारजुन खढ़गे इन तीनों वह भैंकर वाला मोर्चा खोल दिया है। प्रियंका गांधी वो बोलने लगी है जो अब तक वो नहीं बोला करती थी पूरे जीवन नहीं बोला राहुल गांधी भी सारे हत्यारों के साथ उतरते हुए दिख रहे हैं कॉंग्रेशन धक्ष ने तो सिधा सिधा नरेंदर मोदी को लंबा चोड़ा खर्रा लिख दिया है यानि लेटर लिख दिया है एक दिन में इन तीनों ने किस तरीके से भाजपा और नरेंदर मोदी को मकरजाल में फसा दिया है बहुत आसान भासा में आपको बताएंगे मगर उससे पहले आप सभी सनरोध है के यह दिया आप में पहले बात देख रहे हैं तो फेस्बुक प बढ़ाया किसी ने कमेंट करके किसी ने मैसेज करके किसी ने फोन करके तो किसी ने आर्थिक सहयोग भेज कर इस भरोसे को बनाये रखने के लिए आप सभी का दिल से सुक्रिया यह वीडियो काफी जबरदस्त होने वाली है पूरा पूरा देखिएगा जितना हो सके सेर करि ये भी अपने आप में एक सायोग है बहराल अगर मैं आप से पूछ हूँ कि 2024 का चुनाव किन के बीच हो रहा है तो आपका जवाब क्या होगा भाजपा कॉंग्रेस के बीच एंडिये या इंडिया के बीच मोदी या राहुल के बीच ये सारे जवाब पूरी तरह से ठीक नह है तत्यों पर चल रही है दूसरी तरफ निर्टमोदी है भारती जंता पार्टी है यह हर एक सब्सक्राद में किसी पाकिस्तान के नेता कांग्रेस के लिए दुआ कर रहे हैं सहजादे को पिम बनाने के लिए पाकिस्तान उतावला है अब ज़रा सोच ये जिस राहुल गांधी की दादी ने यानि इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के दो टुक्डों में बाट दिया कभी न भूलने वाला कि पाकिस्तान के नेता क्या सोच रहे हैं ये नरेंडर मोदी को किसे पता चल रहा है क्या फोन करके वो लोग बता रहे हैं दूसरी बात ये है कि भारत की बात क्यों नहीं हो रही है भारत के असल मुद्दों की बात क्यों नहीं हो रही है दूसरा जूट लगातार प्रधान मं को ही देना होता तो उसने दे दिया होता किसी का मंगल सुत्र चीन लिया होता किसी का घर चीन लिया होता किसी की भैस चीनली होती जैसा कि प्रधार मंत्री कह रहे हैं कि आपके पास दो भैस होगी तो एक भैस कॉंग्रेस लेकर जाएगी इस पर जवाब यह आ रहा है कि जिसक गांदी ने अपनी माता की विरासत लेने के लिए कानून वदल दिया इसी बात को पकड़ कर प्रियंका गांदी ने बुरी तरह से लपेटा है और पहली बार उन्होंने चुनावी मंच से अपने पिता की सहाधत को याद करते हुए भावुक होकर नरेंद्र मोदी को आइना दिखा दिया प्रियंका ने कह दिया कि ये लोग मेरे पिता को देश द्रोही कहते हैं विरासत की बात करते हैं मेरे पिता को विरासत में धन दालत नहीं बलकि सहाधत मिली है और इस बात को मोदी जी नहीं समझ पाएंगे थोड़ा सा सुन लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं जब मोधी जी कहते है कि मेरे पिता जी ने कोई कानून बदल दिया अपनी माँ से विरासत लेने के लिए तो मेरे दिल तो मोधी जी इस बात को समझ नहीं पाएंगे कि मेरे पिता जी को विरासत में धन दौलत नहीं मिली मेरे पिता जी को विरासत में शहादत की भावना मिली इसके साथ ही प्रियंका गांदी ने बेरोजगारी महंगाई नोडबंदी जीस्टी के मुद्धे पर बीजेपी को घेरा ये वो मुद्धे हैं जिन से लगातार नरेंदर मोदी और पूरी की पूरी भाजपा दुम दबा कर भागने का प्रयास कर रही है अगनी वीर से लेकर प्राइवेट डेसलेशन के मुद्धे पर भी प्रियंका गांदी ने जम कर घेरा प्रयंका गांदी ने कहा कि 45 सालों में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी इस वक्त देश में है माबाप अपने बच्चों को महनत से पढ़ाते हैं लिखाते हैं ताकि बच्चा बड़ा होगा कमाएगा अच्छी नौकरी करेगा बुढ़ापे में देखवाल करेगा लोग महनत करके ट्यूसन की फीज बरते हैं खूब महनत करके बेटे को भरती की परिक्सा दिलवाते हैं पेपर लीक हो जाता है कोई कहीं बैट कर उसके बच्चे की जिंदगी बरबाद कर देता है गोधी मीडिया को भी प्रियंका गांधी ने जम कर लताड़ा उन्होंने कहा कि देश की मीडिया को करोड़ पतियों ने खरीद लिया है विपक्स को दबाया जा रहा है लेकिन हम लड़ते रहते हैं क्योंकि हम उनकी सत्ता से डरते नहीं है एक तरफ से प्रियंका गांधी का तावर तोड हमला जारी है, दूसरी तरफ से राहूल गांधी ने भी मोर्चा खोल रखा है, उन्होंने करनाटक के प्रज्जल रवन्ना के मामले को उठाते हुए, करनाटक में जबरदस हमला बोला, राहूल गांधी ने कहा कि प्रधान मंत का मास रेप किया है उसका जवाब और उसकी माफी प्रधान मंत्री मांगे महिलाओं से थैंकी वेरी माच अब सवाल ये है कि जिस भाजवा नेता नेरेंद्र मोदी ने इस देश से नोटबंदी के लिए माफी नहीं मांगा पुलवामा के लिए माफी नहीं मांगी डोकलाम के लिए माफी नहीं मांगी नोटबंदी के बाद तो पचास दिन मांग रहे थे कह रहे थे कि आप जिस सिंग का मामला ही याद कर लिजिए देश की महिला पलवानों ने कितने गंभीर यह उन्सोसन के आरोप लगाए कितना अंदोलन किया लेकिन कुछ भी नहीं हुआ जिन बेटियों को अपने घर के बच्चे कहा करते थे नरेंद्र मोदी उनका ही साथ नहीं दिया उल्टे अब उसी ब्रजभूसन के बेटे को टिकट दिया जा रहा है भाजपा से ऐसी खबरें आ रही है इस पर महिला पलवान साक्षी मलिक ने लिखा है कि देश की बेटियां हार गई ब्रजभूसन जीत गया हम सब ने अपना करियर दाओं पर लगाया कई दिन धूप बारिस में निकमजोर होती है प्रभू सरी राम के नाम पर सिर्फ वोट चाहिए उनके दिखाये गए मार्गों का क्या वहीं लोग कह रहे हैं कि ऐसी ही बेटियां हारती रहेंगी यह उन सोचल करने वाले दुसकर्म करने वाले जीतते ही रहेंगे यह भी मोदी की गारंटी है पिछले भाष चीन लेगी नरेंद्र मोदी ऐसी भाकी भाकी बातें इसलिए भोल रहे हैं जूट इसलिए बोल रहे हैं क्योँकि कंग्रिस से बिखेंजों के विखाया होती जितना अमारी सरकार कीiden अदूस्तार होी रहुल गांदी का कहना है कि नरेंद्र मोधी के आरक्षन खटाओ अभियान का मंतर है कि न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, मतलब न रहेगी सरकारी नौकरी न मिलेगा आरक्षन। भाजपा सरकार अंधे नेजी करण से सरकारी नौकरियों को खत्म करके चुपके-चु यह वही पद हैं जहां आरक्षण का लाब मिलता है। पिछले सालों में मोदी सत्ता ने गरीब सवर्णों को भी 10% आरक्षण का ऐलान किया था। अपने लोगों से भी जूट बलवा रहे हैं। यही कारण है कि आप ऐसी भासा का इस्तेमाल कर रहे हैं जो प्रधान मंत्री पद की गरिमा के बिलकुल विपरीत है। उसका उस तरह से प्रभाव पढ़ता हुआ आपको नहीं दिख रहा है जैसा आप चाहते थे। यही कारण है कि अब आप चाहते हैं कि आपके उमिद्वार भी आपकी जूटी बातों को आगे बढ़ाएं। एक जूट को हजार भार बोलने से वो सच नहीं बन जाता प्रधान मंत्री जी। मद्दाता इतने समझदार है कि कॉंग्रेस ने घोसना पत्र में क्या लिखा है और हमने क्या गारंटी दी है वे खुद पढ़कर समझ सकते हैं। हमारी गारंटी इतनी सरल और असपस्ट है कि हमें उन्हें समझाने की जरुवत भी नहीं है। लेकिन आपके लिए मैं यहां उन्हें दोबारा रख रहा हूँ। हमारी पहली गारंटी है युवा न्याय की। इसका उदेश हमारे देश के उन महिलाओं और लड़कियों को ससक्त बनाना है जो आपके नेताओं और उनकी मानसिक्ता के कारण उत्पीडन जहलने को मजबूर है। हमारी तीसरी गारंटी है किसान न्याय की। उनकिसानों को ससक्त बनाना जिनने अपने फसलों के लिए उची दाम मांगने पर गोली मार दी गईı और पीटा गया। हमारी चोथी गारंटी है स्रमिक नयकी उन स्रमिकों और कामगारों को ससक्त बनाना जो आपकी सूट बूट की सरकार की नीतियों के कारण बढ़ती मंगाई और बढ़ती आय असमानता से पीडित हैं। हमारी पाचवी गारंटी है हिस्सेदारी नयाय की गरीबों को ससत बनाने के लिए जिनें उनका अधिकार मिलना चाहिए। हमारी गारंटीयां सभी के लिए है नयाय सुरिश्चिर करने वाली है। हमने आपको और ग्रिह मंतरी को ये कहते हुए सुना कि कॉंग्रेस तुस्टी करन की राजनेती कर रही है। पिछले दस वर्सों में हमने जो एक मात्र तुस्टी करन नेती देखी है वो है आपके और आपके मंतरिये द्वारा चीनियों का तुस्टी करन। आप आज भी चीन को गुसपैट ये कहने से इनकार करते हैं बलकि 19 जून 2020 को आपने गलवान में 20 भारतिये सैनिकों के सरोच बलिदान का अपमान करते हुए कहा था कि न कोई घुसा है न कोई घुसा आया है। आपने चीन को जो क्लिंग चिट्दी है उसने भारत के पक्स को कमजोर कर दिया और चीन को और अधिक आकरामक बना दिया। प्रदेश, लब्दाख और उत्तराखंड में LSE के पास बारबार चीनी घुसपैट और Sun Infrastructure के निर्माण के कारण तनाव बढ़ गया है। भारत में चीनी समानों का आयाद भी काफी बढ़ गया है। सिर्फ पिछले पांच वरसों में 54,7,6% की वृत्ती हुई है। और 2023 में 101 बिलियन डालर को पार कर गया है। अपने पत्र में आपने लिखा है कि SCST और OBC से आरक्षण छेल दिया जाएगा और हमारे वोट बैंक को दे दिया जाएगा। हमारा वोट बैंक हर भारतिये हैं, घरीब, हासिये पर रहने वाले लोग, महिलाएं, महत्वकांची युवा, स्रमिक वर्ग, दलित और आदिवासी हैं। हर कोई जानता है कि ये RSSBJP ही है जिसने 1947 से लगातार आरक्षण का विरूत किया है। हर कोई ये भी जानता है कि RSSBJP आरक्षण को समाप्त करने के लिए समिधान को बदलना चाहती है। आपके निताओं ने इस बारे में खुल कर बात की है। आपको ये असपस्ट करना चाहिए कि आप हमारे समिधान के अनुच्छेद 16 के अनुसार SCST और OBC को उनकी जनसंक्या के आधर पर आरक्षण का विरूत क्यों करते हैं। आपने अपने पत्र में कहा है कि लोगों की मेनत की कमाई चीन ली जाएगी। आपने अपने पत्र में ये सपस्ट रूप से जूट लिगा है कि कॉंग्रेस विरासत कर लाना चाहती है। हमारे मेनिफेस्टों में कहीं भी ये बात नहीं लिख्यो ही है। हकीकत ये है कि आपके पुरु वितमंत्री और आपकी पार्टी के नेताओं ने बारबार इसका उलेक किया है। कि वे विरासत करके पक्ष में हैं। आप अपने नेताओं के इन भासणों और टिपड़ियों को आनलाइन देख सकते हैं। आपके पत्र से पता चला है कि आप चुनाव के पहले दो चरण में हुए कम मतदान से चिंतित हैं। यह दर्साता है कि लोग आपके नीतियों या आपके चुनावी भासणों को लेकर उत्साहित नहीं है। अपने नेताओं द्वारा लगातार किये जा रहे अत्याचार पर बात करने में दिल्चस्पी है। हमारा घोसना पत्र नया की बात करता है। हमारा फोकस इस बात पर है कि समाज के सभी वर्गों का विकास कैसे हो। यदि आप नफरत से भरे भासण देने के बजाए पिछले दस वर्सों में अपनी सरकार के प्रदर्शन पर वोट मांगते हैं तो प्रधान मंतरी के रूप में बहतर होता। कॉंग्रेस पार्टी आपको या आपके द्वारा नियुक्त किये गए किसी भी व्यक्ति को हमारे घोसना पत्र और आपके द्वारा उठाए गए पॉइंट्स पर बहस करने की चुनावती देना चाहेगी। जैसा कि मैंने अपने पहले पत्र में उल्लेखित किया था। जब चुनाव खत्म हो जाएंगे तब लोग आपको केवल एक ऐसे प्रधान मंतरी के रूप में याद करेंगे जो निश्चित दिख रही हार से बचने के लिए जूट से भरे विभाजनकारी और सामप्रदाइ भासर दे रहा था। देख लिए आपने क्या दुनिया के इतिहास में कभी आपने पढ़ा कि किसी लोकतांत्रिक देश का प्रधान मंतरी इस कदर जूट बोलता हो जिसके जूट को लेकर देश और दुनिया परिशान हो गई हो इन सब को देखकर एक बात तो कहना ही पड़ जूट बोलने में निशित ही विश्व गुरु ही नहीं बलकि ब्रह्मान्द गुरु बन चुके हैं ऐसा कोई नमुना दूसरा नमुना दुनिया में न भूतो न भविस्यती खुद भी जूट बोल रहे हैं अपने तमाम लोगों से भी जूट बलवा रहे हैं इस बात की को के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चाहें